हाय दोस्तों, welcome to Musicsikhe. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मेरे पास midiplus की तरफ से एक Vboard 25 midi keyboard आया है, जो 25 की इसका एक कंप्लीट Midi keyboard है, जो Bluetooth से भी चलता है और ये वायर से भी कनेक्ट होकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर इनबिल्ट लिथियम Battery भी है। तो कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे सेटअप करना है, कौन सा सॉफ्टवेयर इसके अंदर आपको फ्री में देखने को मिलता है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाली है। तो इस वीडियो में बने रहना। दोस्तों सबसे पहले बात करें इस Midi keyboard की, तो ये 25 कीज़ का Midi keyboard है, जिसमें आपको इसका जो मॉडल है वो है Vboard 25 और ये Bluetooth से भी चल जाता है। आप इसको Bluetooth से मोबाइल में भी कनेक्ट कर सकते हैं, अपने computer में भी कनेक्ट कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ में इसके अंदर Battery भी इंक्लूड है। अगर आपको इन केस इमरजेंसी में कहीं पे यूज़ करना हो जहाँ पे आपको यूएसबी ना लगाने की ज़रूरत हो, तो ऐसे केस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं बिना यूएसबी कनेक्ट किए हुए। दोस्तों बात करें इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर फ्री में मिलता है, तो इसके अंदर क्यूबेस आपको फ्री में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर क्यूबेस इंक्लूड है, तो इसके अंदर आपको एक बॉक्स के अंदर एक कार्ड मिलता है जहाँ पे आप क्यूबेस सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इस Midi keyboard का, तो ये 25 कीज़ का कंप्लीट foldable Midi keyboard है, जिसको आप फोल्ड करके भी रख सकते हैं। कहीं पे अगर आपको इसको लेके जाना है तो आप बड़े आसानी से लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये फोल्ड भी हो जाता है। मैंने इस वीडियो में सारी डिटेल बताया है कि कैसे इसको सेटअप करना है, कैसे कोड एक्सेस करेंगे और कैसे हम सॉफ्टवेयर को फ्री में लेंगे, और साथ में Midi keyboard को कैसे कनेक्ट करना है, कैसे यूज करना है, ये सब कुछ मैंने इस वीडियो में बताया है। तो सबसे पहले आप छोटी सी अनबॉक्सिंग देखिए, उसके बाद इसका जो सेटअप प्रोसेस है वो मैं आपको आगे बताऊंगा।
तो इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग में ये आता है, जो 25 कीज़ का foldable Midi keyboard है, और इसको मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ। और इस बॉक्स में सबसे पहले आपको यूज़र मैनुअल और क्यूबेस का एक्सेस कार्ड देखने को मिलता है, जिसको आप एक्सेस कर सकते हैं। और इसके बाद इसके अंदर आपको मिलता है एक डेटा केबल जो टाइप सी में है, और इससे आप अपने computer से इसको कनेक्ट कर सकते हैं या मोबाइल से भी इवन ये कनेक्ट हो जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये Midi keyboard, और इस तरह की पैकेजिंग में आता है। Midiplus का ब्रांड है ये। और इस साइड में अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले पिच आउट, फिर get out, mode out, MIDI out, और उसके बाद सस्टेन पैडल लगाने के लिए ऑप्शन मिलता है, यूएसबी मिलता है, यूएसबी टाइप सी का ऑप्शन मिलता है, और लास्ट में आपको यहाँ पे पावर का बटन मिलता है, जिसको प्रेस करते ही आपका ये Midi keyboard ऑन हो जाएगा। तो जब इस Midi keyboard को आप पूरी तरीके से ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा, जहाँ पे ऊपर के साइड में ये आपको foldable ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसको आप इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं और इसको बंद कर सकते हैं। और इस साइड में आपको ऑप्शन मिलता है हल्का सा बैंड करने का, जिसको आप इस तरह से उठा सकते हैं। और ये जो आपका Midi keyboard है, जब आप चाहें तो इसको इस तरह से स्टैंड पे रख सकते हैं, और फिर चाहे तो इसको आप जो है दोबारा से बंद भी कर सकते हैं। ये आपके यूज़ के ऊपर डिपेंड करता है। और ये Midi keyboard completely foldable है, जो आप इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं और इसको भी आप इस तरह से बंद कर सकते हैं। ये आपके यूज़ के ऊपर है, तो आप चाहें तो इसको फोल्ड करके रख सकते हैं, या आप चाहें तो बिल्कुल फ्लैट सरफेस पे इसको इस तरह से आप रख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। ये Midi keyboard सिर्फ दो ऑक्टेव का ही है, लेकिन बहुत अच्छे से वर्क करता है, और इसके जो वाइट कीज़ हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हैं, तो आपको यूज़ करने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इस Midi keyboard को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको इस तरह का एक केबल मिलेगा जो टाइप सी में होता है। तो इस टाइप सी केबल को यहाँ पे आपको पुट करना है, यहाँ पे आपको लगाना है, और एक यूएसबी को आपको अपने computer में लगाना है।
तो इसके बेसिक्स फंक्शन को समझ लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर आपको ऊपर के साइड में यहाँ पे मिलता है पिच बैंड। बेसिकली जो हमारा फिजिकल keyboard होता है, midi keyboard होता है, उसके अंदर एक बटन टाइप का होता है, लेकिन यहाँ पे आपको टचेबल मिलता है। आप अपनी फिंगर की मदद से इसको टच करके यूज कर सकते हैं। और दूसरे Midi keyboard की तरह भी इसके अंदर मॉड्यूलेशन व्हील आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो फिजिकल व्हील की जगह आपको यहाँ पे टचेबल देखने को मिलता है। और मॉड्यूलेशन व्हील की वेलोसिटी आपको यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर शो होता है। Midi keyboard के अंदर ऑक्टेव अप या डाउन करना है तो यहाँ पे आपको फिजिकल बटन मिल जाता है, आप इस बटन से ऑक्टेव डाउन कर सकते हैं और इस बटन से आप ऑक्टेव को अप कर सकते हैं। तो इसको आप एक बार प्रेस करेंगे तो ऑक्टेव प्लस या माइनस करेंगे तो यहाँ पे ये शो होता है। तो जितनी बार भी आप ऑक्टेव को बढ़ाएंगे या घटाएंगे वो यहाँ पे आपका शो होगा। तो अगर आपको अपना जो Midi keyboard है उससे ऑक्टेव को नॉर्मल करना है, मतलब ऑक्टेव अप या डाउन नहीं करना है, नॉर्मल जो होता है वैसे रखना है, तो आपको ऑक्टेव माइनस पे क्लिक करना है, तो ये ऑक्टेव डाउन हो जाएगा और आपका जो Midi keyboard है वो एज अ नॉर्मल वर्क करेगा। बीच में ये बटन है ट्रांसपोज का, जिससे आप अपने स्केल को ट्रांसपोज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, shift, tap tempo and sustain का। तो ये जो तीनों ऑप्शन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला शिफ्ट का ऑप्शन है और इसको आप अपने आर्प के साथ में यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली कनेक्टेड होता है आपका ये वाले आर्प बटन के साथ में, और आर्प के अंदर कोई भी सेटिंग करना है, कुछ भी चेंज करना है, तो आप ये शिफ्ट बटन को दबा के रखेंगे और उसके बाद ये बटन को आप ऊपर में जो ये चार बटन दिख रहे हैं नोब्स, इसको आप मूव करेंगे तभी आर्प के अंदर कोई भी सेटिंग चेंज होगा। तो अभी सबसे पहले ये सस्टेन का जो बटन है इसको हम यूज़ करके देख लेते हैं। ये बेसिकली क्या करता है, सस्टेन देता है आपके नोट्स के ऊपर। तो कोई भी आप कॉर्ड्स प्ले करेंगे तो उसमें आपको ये सस्टेन देगा, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको ये जो सस्टेन बटन है इसको एक बार इस तरह से प्रेस करना है और उसके बाद कुछ भी कोड बजाएंगे तो वो सस्टेन हो जाएगा। और अगर सस्टेन यूज़ नहीं करना है तो आप इस बटन को इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। फिर बात करते हैं टैप टेम्पो का। तो ये टैप टेम्पो का फीचर है जिससे आप टेम्पो चेंज कर सकते हैं और ये बेसिकली आर्प के लिए यूज़ होता है। जैसे अगर आप आर्पीजियोज यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको ये जो आर्प का बटन दिख रहा है यहाँ पे, इसको आपको ये ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद ये आपका टैप टेम्पो का फीचर यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। अभी आपको टेम्पो चेंज करने के लिए इसको प्रेस करना होगा और उसके बाद यहाँ पे आपका टेम्पो चेंज हो जाएगा।
अभी आर्प के सेटिंग को हम समझ लेते हैं कि किस तरह से शिफ्ट बटन के साथ में ये जो ऊपर में चार नॉब्स दिए गए हैं इसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले ये जो शिफ्ट बटन दिख रहा है इसको आपको होल्ड करके रखना है और उसके बाद ये जो स्विंग का नोब है इसको आप इस तरह से मूव कर सकते हैं, जिससे आपके जो नोट्स हैं वो स्विंग होंगे। तो अगर आप अपने आरपीजीओज को अप एंड डाउन बजाना चाहते हैं तो इसके लिए ये शिफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है और उसके बाद ये ऑर्डर को आप इस तरह से चेंज करेंगे तो ये अप एंड डाउन चेंज हो जाएगा और जो भी सेलेक्ट रहेगा उस हिसाब से आपका आर्प बजेगा। और यहाँ पे नेक्स्ट जो ऑप्शन है शिफ्ट के साथ में अगर आप रेंज बटन को मूव करते हैं तो आपका ऑक्टेव अप होगा। आप एक, दो या तीन या चार ऑक्टेव ऊपर बजा सकते हैं अपने आरपीजीओज को। और यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है इस नोब्स के अंदर शिफ्ट बटन के साथ में ये जो रेट का बटन दिख रहा है इससे आप one by eight, one by four, one by sixteen, one by thirty two इस तरह के सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। और इसको जैसे जैसे आप चेंज करते जाएंगे आपके जो आरपीजीओज हैं वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट या फिर स्लो बजेंगे। अब बात करते हैं किस तरह से आरपीजीओज अपना खुद का बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले ये आर्प मोड आपका ऑन होना चाहिए। उसके बाद आपको ये होल्ड का जो बटन दिख रहा है इसको आपको प्रेस कर देना है। इसको जैसे आप प्रेस करेंगे इसके बाद कोई भी कोड आप बजा लीजिए जिस कोड को आप बजाना चाहते हैं या आर्प में ऐड करना चाहते हैं, और उसके साथ में एक्स्ट्रा दो तीन नोट आप वहाँ पे बजा लीजिए। और एक्स्ट्रा नोट को ऐड करने के बाद आप ये जो होल्ड का बटन दिख रहा है इसको आप एक बार इस तरह से प्रेस करेंगे तो आपका जो नोट है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा आपके आरपीजीओज के अंदर। अब आप जो भी आर्प बजाएंगे उसमें ये नोट आपका बजेगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पे कोड कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। ये जो कोड का बटन है इसको यूज़ करने के लिए इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और इसके बाद कोई भी कोड आपको बजा लेना है। तो मैं यहाँ पे इसको प्रेस एंड होल्ड करके रख रहा हूँ और मैं यहाँ पे एक सी मेजर कोड बजा रहा हूँ। और इसके बाद आपको कोड को रिलीज कर देना है और इसके बाद कोई भी एक बटन प्रेस करके आप इस कोड को बजा सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको बंद करना है तो ये बटन को वापस से इस तरह से आपको प्रेस करना है, ये आपका डीएक्टिवेट हो जाएगा, बंद हो जाएगा। और नीचे की साइड में तीन ऑप्शन मिलता है, पहला प्ले पाउस का, दूसरा स्टॉप का, और यहाँ पे तीसरा जो ऑप्शन है वो अपने मिडी को DAW में रिकॉर्डिंग करने के लिए यूज़ करने के लिए दिया गया है। और यहाँ पे टोटल आपको एट पैड्स देखने को मिल जाते हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही स्मूथली ये वर्क करता है।
और क्योंकि यहाँ पे टोटल एट ही पैड्स दिए गए हैं तो अगर आपको इसको एक्सटेंड करना है तो ये नाइन टू सिक्सटीन वाले बटन को आपको प्रेस कर देंगे, उसके बाद ये आपका पैड्स एक्सटेंड हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे ये जो फीचर है स्केल का नीचे में, जैसे यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, चाइना वन, चाइना टू और जापान वन, जापान टू, इस तरह के ढेर सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे आइए वो देखते हैं। इसके लिए आपको ये जो शिफ्ट बटन दिख रहा है इसको आपको इस तरह से होल्ड करके रखना है और उसके बाद जिस भी स्केल नोट के अंदर आप जाना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे जो मोड दिए गए हैं उसके अंदर अगर आप जाना चाहते हैं तो उसी बटन के सामने आपको प्रेस करना है। जैसे ये जो बटन है इसको आपको प्रेस करना है और फिर ये आपका एक्टिवेट हो जाएगा और ये आपका डिस्प्ले में शो होगा और उसके बाद शिफ्ट बटन को आपको छोड़ देना है और अब आप कुछ भी नोट प्ले करेंगे तो वो उसी में बजेगा। चलिए हम लोग एक बार और जापान मोड में इसको ऑन करके देखते हैं। अभी ये इजिप्ट मोड में था, ये शिफ्ट बटन को दबा के रखना है और इस बटन के सामने आपको प्रेस करना है और छोड़ देना है, ये यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे इसके ड्राइवर और बाकी इंस्टॉलेशन प्रोसेस को हम कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे गूगल पे आपको सर्च करना है midiplus Vboard 25 और यहाँ पे आपको सपोर्ट midiplus का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने midiplus का जो ड्राइवर है और वेबसाइट है वो ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे midiplus का कंट्रोल सेंटर आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ये विंडो और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है और यहाँ पे आपको डाउनलोड बटन दिख जाएगा, तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। ये जैसे ही डाउनलोड हो जाए उसके बाद इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है और इस पर डबल क्लिक करना है। यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है, फिर से क्लिक करना है, इंस्टॉल पे क्लिक करना है और यहाँ पे पासवर्ड डाल के इसको इंस्टॉल कर लीजिए और इसको आप यहाँ से क्लोज कर दीजिए। तो ये आपके computer में इंस्टॉल हो गया है। अभी आपको ये ओपन कर लेना है एक बार। यहाँ पे आपको क्लिक करना है midiplus पे और इस कंट्रोल सेंटर को आप ओपन कर लीजिए और ये ओपन होते ही कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे दिखेगा। ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाता है, अगर नहीं होता है तो यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वीवो 25 हमारा ड्राइवर इसके अंदर सेलेक्ट है तो वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे Bluetooth का ड्राइवर अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको ऐप स्टोर में आ जाना है। अगर आप मैक यूज़ कर रहे हैं, अगर आप विंडो यूज़ कर रहे हैं तो भी आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना है Bluetooth midi कनेक्ट और उसके बाद यहाँ पे इस तरह से खुल जाएगा Bluetooth midi कनेक्ट। आपको ये वाला यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप iOS डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, मतलब मैक यूज़ कर रहे हैं या आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो ये वाला ड्राइवर आपको इंस्टॉल करना है। और विंडो के लिए Bluetooth एल ई एक्सप्लोरर आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। और अगर आप एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पे Bluetooth midi कनेक्ट ऐप को यहाँ पे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको यहाँ पे MIDI B L E connect app को इंस्टॉल करना है।
सॉफ्टवेयर डाउनलोड प्रोसेस देख लेते हैं। सबसे पहले आपको ये क्यूबेस का इस तरह का एक कार्ड मिलेगा, जिसके पीछे में आपको डाउनलोड एक्सेस कोड देखने को मिलता है और इस डाउनलोड कोड को आपको स्टेनबर्ग की वेबसाइट पे जाके रिडीम करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है गूगल डॉट कॉम पे, यहाँ पे सर्च करना है स्टेनबर्ग और इसकी जो पहली वेबसाइट है स्टेनबर्ग, इसको आपको ओपन करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर के साइड में ये वाला ऑप्शन दिखेगा माई स्टेनबर्ग, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करके सबसे पहले तो एक अकाउंट बना लेना है अगर आपका नहीं है, और अगर है तो यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको इस तरह से खुलेगा, आपको रिडीम डाउनलोड एक्सेस कोड पे आपको क्लिक करना है और जो आपको एक कार्ड मिला था बॉक्स के अंदर, उसके अंदर जो कोड होगा उसको आपको यहाँ पे डाल देना है। और कोड डालने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का जो बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्यूबेस एली सॉफ्टवेयर इसके साथ में देखने को मिल जाएगा, जो कम्प्लीटली फ्री है और इसको आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको नेक्स्ट स्टेप करना है कि आपको स्टेनबर्ग डाउनलोड असिस्टेंट आपको डाउनलोड करना है, क्योंकि इसी के थ्रू आपका जो क्यूबेस एली सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड होगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है पहले वाले लिंक पे और यहाँ पे आपको स्टेनबर्ग डाउनलोड असिस्टेंट दिख जाएगा। तो मैक है तो मैक के लिए, विंडो है तो विंडो के लिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आप स्टेनबर्ग डाउनलोड असिस्टेंट को आप ओपन करेंगे, जो कुछ इस तरह से आपका ओपन होता है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे क्यूबेस का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको क्यूबेस एली सॉफ्टवेयर दिख जाएगा, जिसको आपको इंस्टॉल करना है। क्यूबेस एली थर्टीन आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसको इंस्टॉल करने के लिए इंस्टॉल ऑल का यहाँ पे बटन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। Bluetooth से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे कंप्यूटर के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है, कनेक्ट Bluetooth मिडी डिवाइस पे आपको क्लिक करना है और इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से वीवो 25 आ जाएगा। यहाँ पे बगल में कनेक्ट का एक बटन आपको दिख जाएगा, इस बटन पे आपको एक बार क्लिक करना है और उसके बाद ये कनेक्ट हो जाएगा। मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले ये ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है स्टार्ट Bluetooth स्कैन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से परमिशन मांगेगा, आपको यहाँ पे पहला वाला जो है इसको सेलेक्ट करना है, अलाउ करना है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Midi keyboard है वो यहाँ पे शो हो रहा है वी बोर्ड 25। आपको इस पर एक बार क्लिक करना है और उसके बाद ये कनेक्ट हो जाएगा। अब आपको कोई भी अपना मोबाइल के अंदर ऐप इंस्टॉल कर लेना है जिसमें म्यूज़िक रिकॉर्डिंग होता हो। यहाँ पे मैंने क्यूबेसिस लिया है और इसके अंदर मैं आपको रिकॉर्ड करके अभी दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं मोबाइल के अंदर रिकॉर्डिंग मोड ऑन कर रहा हूँ और कीबोर्ड से कुछ प्ले करते हैं। मैं यहाँ पे बेसिकली कोड्स प्ले कर रहा हूँ कीबोर्ड से।
और यहाँ से मैं स्टॉप कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो है wireless midi काम कर रहा है और इसके थ्रू यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। यहाँ पे सबसे पहले आपको ट्रांसपोज के अंदर आना है और प्रोजेक्ट सिंक्रोनाइजेशन सेटअप के अंदर क्लिक करना है। यहाँ पे डेजिग्नेशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे मिडी क्लॉक डेजिग्नेशन पे इसको आपको टिक करना है और इसको भी आपको इस तरह से टिक करना है। और लास्ट में मशीन कंट्रोल पे आना है, एमएमसी स्लैब एक्टिव करना है आपको यहाँ से और यहाँ पे आपको Vboard 25 Bluetooth select करना है और यहाँ पे एमएमसी डिवाइस आईडी में 116 आपको डालना है और यहाँ से आप इसको ओके करेंगे और ये आपका डाउ सेटिंग कंप्लीट हो गया। एफएल स्टूडियो के अंदर आपको यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है, मिडी सेटिंग्स के अंदर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको Vboard 25 Bluetooth दिख जाएगा इनपुट एंड आउटपुट के अंदर, यहाँ पे आपको ये इनेबल करना है। लॉजिक प्रो के अंदर आपको सेटिंग्स के अंदर आना है, मिडी पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिंक वाला बटन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे मिडी सिंक प्रोजेक्ट सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिसन टू मिडी मशीन इसको आपको ऑन कर देना है और ये आपका इनेबल हो गया।
अब दोस्तों मैं आपको जेन्युइन रिव्यू बताता हूँ इस Midi keyboard के बारे में। दोस्तों वैसे तो मार्केट में बहुत सारे Midi keyboard अवेलेबल हैं जिसको आप अपनी मर्जी के हिसाब से परचेज कर सकते हैं, लेकिन ये midiplus का Midi keyboard काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट और अच्छा है। वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट Bluetooth आपको देखने को मिल जाता है, साथ में इसके अंदर आपको Battery भी देखने को मिल जाती है जो किसी भी Midi keyboard में आपको देखने को नहीं मिलेगा। और साथ में ये कॉम्पैक्ट भी, आप इसको बड़ी आसानी से फोल्ड करके कहीं भी ले जा सकते हैं। तो अगर आप एक ऐसा Midi keyboard खोज रहे हैं जिसको आप अपने बैग में भी डालकर ले जा सकते हैं और साथ में आपको केबल भी कनेक्ट करने की जरूरत ना पड़े, तो आप इस Midi keyboard की तरफ जा सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस Midi keyboard को परचेस करना चाहते हैं तो इसका अमेजोन का लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूंगा, तो आप आई बटन के थ्रू भी इसको परचेस कर सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताओ और इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूं। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।